अगर आप अपने Android फोन पर Slack का इस्तमाल कर रहे हैं तो तुरंत ही अपना पासवर्ट चेंज कर लें Slack इस बारे में लोगों को जानकारी दे रहा है कि मैसेजिंग प्लेटफॉर्म 21 जनवरी 2021 तक के पासवर्ट को प्लेन टेकसट में स्टोर किया गया था और कोई भी Malware या UnApp को यूजर के Slack Login Credentials का डेटा मिल गया होगा Android पुलिस की रिपोर्ट के अनुसार Slack सुरक्षा के लिए सभी प्रभावित यूजर्स को मेल भेज कर तुरंट पासवर्ट चेंज करने के लिए कहा है आपको बता दें कि पासवर्ट चेंज करने के दोरान यूनिक पासवर्ट का इस्तमाल करें और दूसरे प्लेटफॉर्म या बैंकिंग साइट्स पर इस्तमाल कर चुके पासवर्ट का प्रियोग ना करें पासवर्ट बदलने के लिए अपने स्लैक प्रोफायल पर जाएं और मोर पर टैप करें अकाउंट सेटिंग्स को उपन करें और फिर अपना पासवर्ट बदल लें इसके बाद अपने अप के केशे फाईल को भी क्लियर कर लें और Google Play Store से Slack के Android अप के लेटेस्ट वर्जन को भी अपडेट कर लें। अगर आप चाहें, तो पुराने अप को अंस्टॉल कर नया अप भी इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपने Slack अकाउंट पर इस्तमाल किये गए पासवर्ट को अन्य वेबसाइट और अप पर इस्तमाल किया हैं, तो उस अप और वेबसाइट के पासवर्ट को तुरंद बदल लें। याद रखें कि पासवर्ट के लीक होने के बाद इसका इस्तमाल अन्य प्लेटफॉर्म्स पर मौजूद अकाउंट्स को एकसेस करने के लिए भी किया जा सकता है। देश्वर दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें टीवी नाइन भारत वर्ष।